Welcome friend, Yukti IAS पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 18 नवंबर है तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में आप लोग के लिए PT, Mains और इंटरव्यू और कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे, जिससे यूपीएससी स्टेट pcs एस्पिरेंट है उनको इससे काफ़ी मदद मिल सके। साथ ही साथ जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप लोग फिल करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को, उनके PT फैक्ट पर हम लोग कवर कर सके, PT फैक्ट न्यूज़ को। आगे बढ़ने से पहले उन सभी विद्यार्थियों को बधाई जिनका चयन 67 BPSC PT में हो चुका है। उन पर Mains से रिलेटेड हम लोग आज शाम में उनसे बात कर रहे हैं। लगातार फोन आ रहा है, सभी लोग हमसे जुड़ रहे हैं। आज 67 और 68 बीपीएससी के लोग लेकर आज जूम मीटिंग, आज गूगल मीट रखा गया है स्टूडेंट के साथ 1 पीएम में। तो आप लोग लिंक ग्रुप पर शेयर कर दिया गया है टेलीग्राम लिंक पर, तो आप लोग उससे जुड़ जाइएगा। और बहुत सी चीज़ें आज हम लोग आपसे बात करने वाले, क्या कौन सी गलतियां आप लोगों ने की है जिनका चयन नहीं हो सका है। देखिए, उन अभ्यर्थियों में कमी नहीं है, अध-, अभ्यर्थियों के अध्ययन अध्यापन में कमी नहीं है, उनके टेक्निक में कुछ कमी रह जाती है जिसके आधार पर उनका चयन नहीं हो पाता है। उसी पर आज हम लोग उस मुद्दे पर बात करेंगे, तो आप लोग सभी लोग शामिल होइएगा। जो भी लोग सिविल सर्विसेज का एग्जाम दे रहे हैं, वो यूपीएससी का हो या स्टेट pcs का, सभी लोग जुड़ सकते हैं। देखिए, किन परिस्थितियों में आपको तैयारी करना है, किस टारगेट के साथ तैयारी करना है और किस एस्पेक्ट के साथ तैयारी करना है, ये सबसे जरू-, जरूरी हो जाता है आपका, हम्म, आगे की रणनीति बनाने के लिए। मान लीजिए किसी तरीके से किसी भी दिन का चयन हो चुका है, वो अगले फेज में जाएंगे, वो Mains देंगे, Mains में देने के बाद ही इंटरव्यू में जाएंगे। तो हर फेज इंपॉर्टेंट है, PT, Mains और इंटरव्यू। तो पहले फेज में क्या ऐसी गलतियां रह गई जो आप करीब में हैं जिनका चयन नहीं हो सका, तो उन गलतियों को कैसे ठीक किया जाए उस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो आप लोग जरूर आज जुड़िएगा, टेलीग्राम चैनल पर लिंक दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा ताकि आप लोग जुड़ सकें। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप लोग यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, हमारा सपोर्ट बनाए रखिए और ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन बॉक्स में दिया जाता है। आप ऐप पर आते हैं तो बहुत सी चीज़ें आप लोग को मिले, रेगुलर टेस्ट मिलेगा आपको, साथ ही साथ वीडियो क्लासेस कवर किया जाएगा और दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस से संबंधित जो पैकेज है आप उसे खरीद सकते हैं। मात्र तीन सौ पैंसठ रुपये सालाना इसका दर है, एक साल तक दिया जाएगा, जिसमें आपको राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर का अंडरलाइन पेपर दिया जाता है, साथ ही साथ आपको की नोट्स पर प्रोवाइड कराया जाता है। तो आप लोग जरूर जुड़िए ताकि देखिए एक बार चीज़ों को समझिएगा तो ही जाके चीज़ें उभर कर। और देखिए आज ग्रुप में आएंगे कुछ लोग जो लगातार 4 से 5 साल मेहनत कर रहे थे, जिनका PT नहीं हुआ है। मैं लगातार आप लोग को मुंबई के जो धर्मेंद्र जी उनका चर्चा लगातार करता हूं। आप लोग को पुलिस प्रशासन में है फिर भी उनका चयन अगर हो रहा है तो कहीं ना कहीं वो अपने आप को मोटिवेट किए होंगे, खुद के जो जो नोट्स दिया गया है उस पर विश्वास रखे होंगे। पुलिस प्रशासन में जॉब करते हुए 113 के रैंक में लिस्ट में आना, जनरल कटअप के मार्क के आधार पर लिस्ट में आना खुद में एक सबसे बड़ी उपलब्धि है। नहीं तो अच्छे अच्छे स्टूडेंट इससे बाहर हो गए हैं, रीज़न उसके पीछे हाई कटअप है। तो देखिए परिस्थितियाँ सबके साथ होती है, बस उससे उभरने की ज़रूरत होती है, तो उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। चलिए आज हम लोग बात करते हैं न्यूज़ पर। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है यह, जो आने वाले एग्जाम में इससे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन से संबंधित। तो यह आतंकी फंडिंग के खिलाफ वैश्विक सम्मेलन में पाक को न्योता नहीं दिया गया। यह टॉपिक जो न्यूज़ है आपको यूपीएससी जीएस पेपर के टू अंतर्राष्ट्रीय समझौते और सहयोग वाले टॉपिक में कवर होगा। स्टेट स्टेट पीसीएस वाले स्टूडेंट अपने जीएस पार्ट से इसे मिला लेंगे, टैली करके आगे बढ़ेंगे। देखिए न्यूज़ है क्या, इस पर पहले हम लोग चर्चा करेंगे और कुछ इसके एस्पेक्ट देखेंगे, और जब इसका सत्र समाप्त हो जाएगा तो उसके बाद इसके न्यूज एनालिसिस को फुल करके कवर करेंगे। इसमें देखिए बात है कि तिहत्तर देशों का एक देशों का देशों और छह संस्थाओं को प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं दिल्ली में, जिनका कल नरेंद्र मोदी जी जो प्रधानमंत्री हमारे हैं उनके द्वारा उद्घाटन कर दिया जाएगा और गृह मंत्री के द्वारा शनिवार को आपको समापन होगा, समाप संबोधित करते हुए समापन करेंगे। तो नो मनी फॉर ट्रेड सम्मेलन पाकिस्तान को आमंत्रित नहीं किया जाने का पर आधिकारिक रूप से कुछ बताया नहीं गया। रीजन उसके पीछे जान ही रहे होंगे आप लोग, पाकिस्तान ही पाकिस्तान ही पूरे आतंकी संगठनों का जननी माना जाता, भारत में जो भी आतंकी घटनाएं होती है उसका, तो इसलिए इससे इसको बाहर रखने के लिए तथा इस एक आपको है ना कटसी मेंटेन करने के लिए भी ये चीज़ें की जाती है कि जिस विचारधारा पर हम विरोध कर रहे हैं उसी देश को इस प्रकार के सम्मेलन में बुलाएंगे तो कहीं ना कहीं व्यवहार और कथनी और करनी में अंतर हो जाएगा, इसलिए इस प्रकार की चीज़ों को किया जाता है। और भी कोई चीज़ नहीं है, इसके लिए समझने की जरूरत और भी यहाँ पर है कि पाकिस्तान की ओर से कश्मीर खालिस्तान समर्थक आतंकवादी और इस्लामिक आतंकवाद को वित्तीय सहाय मदद की बात कही गई है। सुरक्षा एजेंसी ने वरिष्ठ अधिकारी कहा कि पाकिस्तान की ओर से इन तीन क्षेत्रों में आतंकी संगठनों फंडिंग करने के पर्याप्त सबूत है, उसी को आधार रख के ये बातें टेरर फॉर मनी में आपको इस सम्मेलन में रखी जाएगी, बातें रखी जाएगी और जो नए नए एस्पेक्ट उभर कर सामने आ रहे हैं उस पर चर्चा होगी। जैसे आतंकी फंडिंग की ताज़ा ट्रेंड क्या है उस पर चर्चा की जाएगी और फंडिंग के औपचारिक आतंकी फंडिंग के औपचारिक अनौपचारिक सभी तरीकों पर बातचीत होगी दूसरे सत्र में। शनिवार को आतंकी फंडिंग के लिए नई तकनीक और रास्तों के इस्तेमाल पर मंथन होगा। क्रिप्टो करेंसी डार्क वेब पर चर्चा होगा, शामिल होगा। क्रिप्टो करेंसी डार्क वेब यह कहा जाता है ऐसा क्षेत्र है जहां पर इसका किसी भी व्यक्ति की सूचना प्राप्त नहीं की जा सकती। एक बहुस्तरीय डाट एक इंट्रा इंटरफेस होता है जिसमें आप जितनी भी लेयर को कम को तोड़ते हैं फिर भी एक जो ओरिजिनल ओरिजिनल व्यक्ति जो इसे डार्क यार्ड में आके काम कर रहा है उससे आपको खोज नहीं पाते, उसके लोकेशन को चेक नहीं कर पाते। इसी पर चर्चा होगा, इससे संबंधित चीज़ों को उभार कर लेकर आएगा। चौथा सत्र क्या करेगा, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ाने की जरूरतों के बारे में चर्चा करेगा। तो ये सत्र जो होंगे ना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। इसके जो भी रिजल्ट बाहर आएगा निकल के सत्र होने के बाद जो भी नए नए बिंदुओं पर बात की जाएगी उस पर हम लोग चर्चा विशेष रूप से करेंगे जब लास्ट हो जाएगा। तो देखिए सारे डायलेमा पहले भी बात की जा चुकी है। इंटर, इंटर, इंटरपोल का जो बैठक हुआ था जिस पर मैंने न्यूज़ भी आप लोगों को कवर किया था। तो देखिए मुंबई और दिल्ली में हुआ था इसकी बैठक, तो आतंकी फंडिंग और आतंकवादी के खतरे पर दुनिया को आगाह किया था। उसके नोट्स को मैंने बताया भी था, नोट्स भी की नोट्स में शामिल भी किया गया है। तो दोनों को टैली करके कवर करना, प्रश्न आपको इस आतंकी फंडिंग से लेकर आपको प्रश्न पूछा जा सकता है, तो उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। आने दीजिए, दोनों को टैली करके हम लोग कवर कर लेंगे। एक इंटरपोल वाला जो हुआ था और प्लस किया आपको आतंकी फंडिंग वाला हुआ, और एक संयुक्त राष्ट्र का आतंकवादी निरोधी जो मंत्री स्तरीय सम्मेलन था उसमें भी बातें हुई थी कुछ उभर कर। तो सभी को टैली करके हम लोग एक नोट्स क्रिएट कर देंगे, जिससे आपको आतंकी फंडिंग से लेकर कोई भी प्रश्न पूछे, किसी भी डायग्राम से पूछे, तो आप तीनों संस्थाओं के बाद तीनों सम्मेलनों को लेकर एक एक वे के साथ आंसर कवर कर सके। तो उसमें हम लोग चर्चा करेंगे। फिर चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। देखिए यहाँ पर लोकतंत्र के संबंध में लगातार प्रश्न उभारा जाता है कि क्या भारतीय लोकतंत्र राजनीतिक विरासत के रूप में यूज की जाती है, यह लगातार प्रश्न पूछा जाता है। वो किसी भी स्टेट का उदाहरण ले लीजिए, वहां पर राजनीतिक विरासत कहने, कहने का मतलब पिता से पुत्र में, पिता से पत्नी, पिता से बेटे में, या पति से लेकर पत्नी में जो सत्ता का हस्तांतरण किया जाता है, तो यही प्रश्न लाजमी बन जाता है आपके लोकतंत्र। क्या लोकतंत्र में ऐसी कल्पना होनी चाहिए, ऐसी धारणा होनी चाहिए? तो इसका बिहार का एग्जाम्पल लीजिए, वर्तमान में झारखंड में ऐसे कुछ उभर कर सामने, या साउथ के कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पर इस प्रकार की गतिविधियां उभर कर आती है लगातार। महाराष्ट्र में देखने को मिलता है, ऐसे घटनाक्रम देखने को मिलता है जहाँ पर जो व्यक्ति विशेष सत्ता का प्रयोग कर रहा है वो किसी परिस्थितिवश सत्ता में, मान लीजिए इस प्रकार के अवैध खनन के मामले में अगर उनका नियोक्ता समाप्त होता है तो वो अपना अपने पार्टी का सत्ता का कमान अपने किसी सहयोगी को देते, अपने घर पारिवारिक सहयोगी को देते। इसी लोकतंत्र के संबंध में यही प्रश्न उठता है। और मेरा जहां तक मानना है, लोकतंत्र में इस प्रकार की चलन कहीं ना कहीं लोकतंत्र की हत्या है, और इस प्रकार के चलन को चुनाव आयोग, सुप्रीम कोर्ट को इस पर नज़र रखनी चाहिए। क्योंकि देखिए होता क्या है ना, लोगों की भावनाओं भावनाएं तो जुड़ी रहती ही है लोकतंत्र के प्रति, तो लोकतंत्र के लोकतंत्र की जो प्रक्रिया है ना, वो प्रक्रिया में कहीं ना कहीं लोप होने लगता है। लोगों को लगता है कि नहीं, विश्वास कम हो जाएगा अगर ऐसे ही कॉन्सेप्ट डेवलप हो। मान लीजिए जैसे लालू जी थे, लालू जी थे, वर्तमान परिस्थितियों में उनके चारा घोटाला में कुछ मामला उभर कर आता है, तो अपना सत्ता जो था, सत्ता वो किनको दे दिए? अपनी पत्नी, धर्मपत्नी राबड़ी जी को। और राबड़ी जी देखिए एक प्रशासक के तौर पर कैसे वो अलग मुद्दा है, यहाँ पर बात हो रही है और वो सत्ता को किस रूप से आगे मोटिवेट किए वो अलग मुद्दा है। यहाँ मुद्दा हो रहा कि लोकतंत्र का हस्तांतरण कोई व्यक्ति किस रूप से अपने सहयोगियों के लिए करता है। क्या यह कॉन्सेप्ट भारतीय लोकतंत्र में जीवंत रहना चाहिए, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। अब मान लीजिए कल जो हेमंत सोरेन जी के पत्नी को अगर दिया जाता है, कल, कल, कल्पना जी को, कल्पना जी ही शायद नाम, एक सेकंड में चेक कर लूँ क्योंकि जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कल्पना जी ही हैं। उनका फोटो भी तो होना चाहिए, कहाँ गया? नहीं फोटो है, कोई बात नहीं, यही है, एक सेकंड होल्ड दीजिएगा। ओके, नीचे का पेज में दिया है, कोई बात नहीं। तो इसी मामले में देखिए ईडी की जांच हुई है ना, इसी मामले में यह उभर कर सामने आया है। अभी नीचे का पेज में कवर किया गया है न्यूज़ कि अगर ईडी के मामले में कुछ ऐसी घटनाक्रम आती है जहां पर जो झारखंड के मुख्यमंत्री उनको त्यागपत्र देना पड़ता है, तो इसके विकल्प क्या-क्या है। तो इस न्यूज़ को और ईडी की छापा, ईडी के संदर्भ में सारे न्यूज़ को पहले मैं कवर कर चुका हूँ, उसके डायलेमा को पहले ही मैं कवर कर चुका, तो आप लोग उसे देख लीजिएगा। अब इससे उभरे हुए प्रश्न को देखिए तो नीचे का पेज में हम लोग आते हैं, वहां पर आपको दिखाता हूं मैं, एक सेकंड नीचे आके देख लेते हैं यहाँ पर। तब मैं आगे ऊपर चर्चा करूंगा सारे न्यूज़ पर, ताकि आप लोग को समझ में आए कि नहीं डायलेमा क्या उभर का है। देखिए यहाँ पर है ना, देखिए झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, हेमंत जी का प्लान बी, पत्नी को सौंप सकते उत्तराधिकारी। तो जैसे देखिए बिहार में जो घटनाक्रम घटा है या अन्य राज्यों में घटनाक्रम घटा है, देखिए सत्ता का हस्तांतरण हो जा रहा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। क्या लोग, जो लोग वोट दे रहे हैं एक लोकतंत्र के विश्वास के लिए कि लोकतंत्र जिंदा रहे, हम पार्टिसिपेट करें, इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि कोई सत्ताधारी पार्टी विशेष के लोग उस सत्ता का प्रयोग इस एवज में जाके करें कि मान लीजिए चयन आपका हुआ है, न कि आपकी पत्नी का हुआ है, न आपकी, आपके किसी संबंधी का हुआ है। आपको ये समझना होगा पार्टी विशेष सभी लोगों को, और चुनाव आयोग को भी यह समझना होगा कि देखिए किस प्रकार से गतिविधियां लोकतंत्र में उभर कर सामने आ रही है। यह कहीं ना कहीं लोकतंत्र के, लोकतंत्र के लिए खतरा का संकेत, संकेत है। जैसे आप देख सकते हैं लालू जी के द्वारा किया गया सत्ता हस्तांतरण राबड़ी जी को, ठीक है।
राबड़ी जी ने किस रूप से काम किया, किस रूप से वो प्रशासन को दी, अपने अंडर में काम करवाए, ये दूसरा शोध का विषय है, उस पर चर्चा का विषय है। पर सत्ता का हस्तांतरण केवल इस आधार पर कर देना कि हमारी पार्टी बहुमत में है और उस व्यक्ति विशेष को सत्ता हस्तांतरण, ऐसा नहीं कि इससे पहले वो चुनाव लड़ी हो और चुनाव के बाद जाके जीत जीत कराई, विधायक दल, विधायक के तौर पर चुनी गई हो, इनको विधायक दल का नेता चुना जाएगा, फिर जाके उसके बाद उनको उपचुनाव कराए जाएंगे, उसके बाद जाके चीजें अगर उनके फेवर में आती तो जाके सत्ता सत्ताधिकार प्राप्त कर सकेंगे ना। इनको चुनाव के अवसर देना चाहिए, चुनाव में इनको लड़ना चाहिए, उसके बाद अपने को खुद को विधायक के तौर पर साबित करना चाहिए, हाँ मेरा चयन हुआ, उसके बाद जाके बहुमत दल पर, बहुमत दल का जो नेता होगा उनके आधार पर चयन किया जाना चाहिए। अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अब हेमंत सोरेन जी अब त्यागपत्र देते हैं तो उनकी पार्टी में कोई बहुत से ऐसे लोग होंगे जो जिनको सत्ता बहुमत दल का नेता चुना जा सकता, उनको मौका देना चाहिए। मैं इसके फेवर में हूँ, ना कि मान लीजिए अब इन इनकी पत्नी जो है कल्पना सोरेन जी, उनको बहुमत दल का नेता, देखिए हमारे देश में सबसे बड़ा डिमेरिट यही है ना, चाटुकारिता की राजनीति। इसमें बहुत से लोग करते हैं। देखिए इसमें समझने वाली बात है, देखिए मैं कल्पना जी का विरोधी नहीं कर रहा हूँ, ना सोरेन जी का विरोधी, यहाँ पर कॉन्सेप्ट का विरोध कर रहा हूँ। अब भारत में जो कॉन्सेप्ट चल रहा है यही चलता है कि चाटुकारिता की राजनीति की जाती है, और देखिए अंत इसका यह होता है ना कि लोगों की भावनाएं आहत होती है और लोकतंत्र पर कहीं ना कहीं विश्वास टूटता है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो नोटा का प्रयोग कर रहे हैं। कभी किसी ने सोचा कि नोटा का प्रयोग किस किस कारणों से हो रहा होगा, या बहुत से देखते हो प्रतिशत कम हो रहा है वोटिंग का, लगातार प्रयास सरकार करती है, फिर भी लोकसभा चुनाव रहे या राज्यों के चुनाव रहे 50 प्लस ही वोटिंग होता है। कभी भी सुने 78%, 90% या 99% का वोटिंग हुआ किसी राज्य में विधानसभा के चुनाव में, या ऐसा नहीं कि लोग देना नहीं चाहते, इसके पीछे लॉजिकली कुछ क्यों कौन से कारण रहे होंगे, इसको ढूंढने की जरूरत है। तो रेखांकित करने की जरूरत है इन सब चीजों को कि इस प्रकार के रवैये ही, इस प्रकार के कार्य गतिविधि ही लोगों को लोकतंत्र से दूर करता जा रहा है। तो सबसे बड़ा आपको कारक ये सब समझना होगा। अब देखिए कल्पना चावला की, कल्पना सोरेन जी किस रूप से काम करेगी वो दूसरे विषय, दूसरा शोध का विषय, दूसरा इस पर सोचने वाली, दूसरे एंगल से सोचने वाली बात है। पर चयन की प्रक्रिया बहुत ही अलोकतांत्रिक रूप से यह देखने को उभर कर सामने आती है, जिस पर आपसे प्रश्न किया जा सकता है, तो इसे हम लोग उसी तरीके से समझेंगे। चलिए हम लोग हम लोग आगे नेक्स्ट न्यूज पर देखते हैं। और ईडी के संबंध में मैंने लगातार चर्चा किया, जो पुराने स्टूडेंट हैं आप लोगों को कल लिस्ट शेयर किया गया होगा, आप लोगों को लिस्ट शेयर किया गया है कल ना, 1 से लेकर 17 नवंबर तक का लिस्ट, उसके नीचे ब्लू कलर का लिंक होगा, देखिएगा वो मान लीजिए 1 तारीख का, 1 नवंबर का टॉपिक लिखा हुआ है, दस पाँच छः टॉपिक जो भी है उसके नीचे एक लिंक होगा, लिंक को पढ़ देख के आप क्लिक करके उस तारीख के न्यूज एनालिसिस को देख सकते हैं। तो आप लोग देखिएगा, जो लोग नहीं देख सके अभी तक, पुराने स्टूडेंट, नए स्टूडेंट तो सॉरी पुराने स्टूडेंट तो रेगुलर देखते हैं, नए स्टूडेंट के लिए यह लिस्ट दिया जाता है। और उस लिस्ट को आप लोग एक कॉपी में जरूर लिखते चलिएगा। आप टेलीग्राम चैनल को स्क्रॉल करके ऊपर जाइएगा, ऊपर जाने के बाद आपको जब से टेली दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस कराया जा रहा है की नोट्स के साथ, तब से आपको ना एक लिस्ट दिया जा रहा है। उस लिस्ट को रखिएगा ना तो एक कॉपी में लिखकर, तो लास्ट में क्वेश्चन और टॉपिक को समझ में आएगा कि इस साल के प्रश्न सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न कौन उभर कर आ रहे हैं, कौन से टॉपिक उभर कर रहे हैं जहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। इसलिए लिस्ट आप लोग को दिया जाता है। उस लिस्ट को आप लोग है ना जरूर राइट डाउन करके लिखिएगा, रखिएगा कहीं पर, ताकि आपको आसानी हो लास्ट में। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। देखिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज है, इसे आप लोग को कवर करना चाहिए PT, Mains और इंटरव्यू ओरिएंट के लिए, क्योंकि खास्ता हाल है देश के नगरीय निकायों के आर्थिक हालत। आरबीआई का रिपोर्ट आया है जिसमें ये बातें की गई है। उस पहले हम लोग न्यूज को देखेंगे तो जाके इसके की पॉइंट्स पर कवर करेंगे। देखिए यहाँ पर क्या बातें की गई, पहले इसको समझिए कि देश में नगरीय निकायों की स्थिति को भारतीय रिजर्व बैंक ने चिंता जताई है। आरबीआई ने पहली बार 27 राज्यों के भीतर नगर निकायों की माली हालत पर चर्चा की है, तो ये ध्यान रखिएगा 27 राज्यों पर। इसके साथ ही साथ उनके द्वारा किया गया इनकी वित्तीय स्थिति को लेकर बहुत ही चिंताजनक टिप्पणियां की गई है। 2017 से लेकर 18 और 19 के 20 के अवधि के लिए वित्तीय खातों के पड़ताल के बाद रिपोर्ट जारी की गई। तो जो 20 तक के 17 से लेकर 20 तक की स्थिति पर आंकड़ा दिया गया है। और नगरीय निकाय राजस्व को जुटाने के कोई ठोस तरीका नहीं निकाल पा रही है, इस पर केंद्र बिंदु का किया गया, इस पर कुछ बातें की गई है। तमाम कोशिश के बावजूद भी यह स्थिति उभर कर सामने नहीं आई कि नगरीय प्रशासन सशक्त हो सके। का इनका काम केंद्र और राज्यों के तरफ से मिलने वाले अनुदान आदि से ही चल रहा, अर्थात पूरी तरह अनुदान कॉन्सेप्ट पर ही लोग टिके हुए, केंद्र का हो या राज्यों के द्वारा अनुदान दिया जाता है नगरीय प्रशासन को। तो नगरीय प्रशासन उसे कहते हैं जो नगरों में लोग विकेंद्रीकरण की प्रकृति को लाता है। जैसे हम लोग पंचायत राज्य व्यवस्था पढ़ते हैं उसी तरह नगरीय पंचायत व्यवस्था। आगे हम लोग पर चर्चा करेंगे, आप लोग धैर्य रखिए। इसी के साथ ठोस संसाधन की बात की गई आरबीआई के द्वारा। शहरी जो आबादी का विश्व स्तरीय सुविधा देने की बात तो बहुत दूर की बात है, शहरों की आबादी घनत्व तो बढ़ता जा रहा है, तो बहुत से एस्पेक्ट पर नजर ये आरबीआई रिपोर्ट देती है। तो उसके संदर्भ में कुछ बातें यहाँ की गई, इसे आप लोग नोट डाउन जरूर कीजिएगा।
मैं कभी आप लोगों को स्थानीय प्रशासन या आपको याद होगा जहां तक मैं आप लोगों को बात किया था, वक्फ बोर्ड, वक्फ बोर्ड की बात किया था ना, जमीन जो पड़ी रहती है उसका कैसे हम राजस्व, राजस्व गेन कर, गेन कर सकते हैं, या रेलवे की जो भूमि पड़ी है खाली भूमि उससे हम कैसे राजस्व गेन कर से प्राप्त कर सकते। उसी के संदर्भ में देखिए यहाँ भी किसी भी डेड संस्था के साथ हम कैसे राजस्व को क्रिएट कर सकते, एसेट को क्रिएट कर सकते, उसके बारे में बताया गया है। उसी में देखिएगा कुछ बातें इनके द्वारा आरबीआई के द्वारा की गई है। देखिए चुनौतीपूर्ण स्थिति है, राजस्व जुटाने के ठोस तरीके तरीका नहीं है ईजाद कर पा रहे हैं नगर नगर निकाय। केंद्र राज्य के अनुदानों पर टिका हुआ है, निकायों के ढांचा बेहतर हुआ लेकिन कामकाज खास सुधार नहीं हुआ। निकायों का ढांचा तो बेहतर हो गया पर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, राजस्व की, तभी तो चीजें सिस्टम चलेगी ना, पूंजी ही नहीं रहा तो कैसे। मान लीजिए amar sir काम कर रहे हैं, amar sir काम कर, उनको पूंजी ही नहीं मिलेगा तो कैसे वो काम करेंगे। सिंपल सा लॉजिक है। या कोई व्यक्ति विशेष काम कर रहा है, काम कर रहा है, उसके पास पूंजी नहीं आ रहा तो वो काम कैसे करेंगे। इसलिए सब चीज जरूरी है, ऐसा नहीं कि बस केवल संस्थाओं के निर्माण कर देने से ही वो संस्थाएं चल जाएगी। तो वहीं पर देखिए केंद्रीय बैंक ने निकायों के राजस्व जुटाने के लिए कुछ तरीके सुझाए हैं, तो ये तरीका आप लोग याद रखिएगा, आने वाले एग्जाम में कहीं भी पुट कर सकते हैं। खाली जमीन पर टैक्स लगाने की जरूरत है, भवनों को बेहतर बनाने या आधुनिकीकरण पर टैक्स लगाने की बात की जा रही है, भवनों के अतिरिक्त जमीन पर टैक्स की व्यवस्था की जाएगी, राज्य सरकारों को स्टाम्प शुल्क निकायों की हिस्सेदारी बढ़ाने की जरूरत है, साथ ही साथ ऋण बाजार आकर्षक बने ताकि निकाय बॉन्ड्स जारी किए जा सके। तो ऋण बाजार को भी आकर्षक बनाए जाने के लिए आप लोग आप लोग बॉन्ड्स की हमेशा चर्चा सुनते होंगे ना, आरबीआई बॉन्ड्स जारी करती है, ग्रीन बॉन्ड्स, आपको सॉवरेन बॉन्ड्स, इस प्रकार के निकाल। तो इसी प्रकार नगर निकाय से संबंधित ऋण बाजार को आकर्षक बनाए ताकि निकाय बॉन्ड जारी किया जा सके। ये कदम उठाकर नगर निकायों के राजस्व की वृद्धि की जा सकती है और का, काफी हद तक यह सही भी है। बहुत से ऐसे खाली जमीन पर जहाँ ऐसे ही आपको शहर शहर में देखते होंगे जो सार्वजनिक स्थलें खाली पड़ी है, पार्क खाली पड़े हैं, वहाँ का रेवेन्यू नहीं डेवलप किया जा सकता है, नहीं किया जाता है। तो ये चीजें समझने वाली बात होगी कि हम हर एसेट का बेहतर उपयोग कर सके। तो इसके संदर्भ में बातें की गई। कुल एक और भी डाटा यहाँ दिया गया है जिसमें राज, राजस्व प्राप्ति के निकाय अपनी हिस्सेदारी की बात की गई। तो देखिए उत्तर प्रदेश में कितना राजस्व प्राप्त करता है स्रोतों से, जैसे उत्तर प्रदेश में 0.21 प्रतिशत, बिहार में 0.61 प्रतिशत, झारखंड में two point seven two seven प्रतिशत, दिल्ली में 0.67 प्रतिशत। तो अपने स्थानीय ये डाटा देख लीजिए। राष्ट्रीय औसत कितना है, 0.6 प्रतिशत। तो बीपीएससी वाले स्टूडेंट, तो एक प्रश्न आपको यहीं से मिल गया, यूपी वाले स्टेट स्टूडेंट जो भी pcs स्टूडेंट है उनको यह डाटा मिला, इनका राजस्व राष्ट्रीय औसत से कितना कम है, अधिक है। तो बिहार यूपी का उदाहरण लेंगे तो बहुत कम है, बिहार का लेंगे तो कुछ कम है, 0.03% कम है। तो ये आंकड़ा आप लोग को ध्यान रखना, ये आंकड़ा आप यूज कर सकते हैं।
और जितने भी आंकड़े दिए जाते हैं ना उसको आप लोग यूज करना सीखिए ताकि एग्जाम में आप लोग कवर कर सके। तो बताइए, यहाँ से एक क्वेश्चन उभर कर सामने आता है, सबसे पहले नगरीय प्रशासन कहाँ लागू किया गया था, नगर निगम कहाँ लागू किया गया था? तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कल के क्वेश्चन में आप लोगों ने आंसर दिया है। हाँ, एक मेंस का क्वेश्चन था, मैं उस पर चर्चा करूंगा अभी। जो एक क्वेश्चन दिया था आप लोगों को ना कि क्या ऐसा कारण है जो विश्व गांधी और बुद्ध के विचारों को मानता है पर उसे अपने देश के नियम और प्रशासन में कानून उस, उन विचारधाराओं को लागू नहीं करता है, अर्थात विदेश नीति में लागू नहीं करता है। गांधी जी को व्यक्तिगत तौर पर सभी देश आदर्श मानते हैं, बुद्ध के विचारों को आदर्श मानते हैं, पर विदेश नीति में ऐसा कौन सा कारण है जो विदेश नीति में इनके विचारधाराओं को शामिल नहीं करता, जैसे भारत करता है वैसे वो लोग नहीं करता है। तो चलिए हम उस पर बात करेंगे, पहले इस टॉपिक को खत्म कर लेते हैं उसके बाद। चलिए, नगर निकाय नियमों के लिए वित्त पोषण के वैकल्पिक स्रोतों से संबंधित आरबीआई का रिपोर्ट आया है। यह उसी में आरबीआई ने रिपोर्ट न, नगर निगमों के लिए वित्त पोषण के वैकल्पिक स्रोतों के लिए अपने विषय कुछ मदों मुद्दों को सामने लाया, जिसमें नगर निकायों जो एमसी का म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जिसे खराब कामकाज की बात करता है, कहीं ना कहीं बहुत हद तक सही भी है। वित्तीय स्वायत्तता की कमी है, देख ही रहे होंगे वित्तीय स्वायत्तता कितना दी जाती है, इस डाटा से देख सकते हैं, हिस्सेदारी से। स्थिर राजस्व व्यय है, इसके पास कोई ठोस राजस्व का एसेट नहीं है कि जहां से जनरेट हो। मान लीजिए 2019 में अगर 100 रुपया आता है किसी राज्य निकाय को, तो 2020 में ऐसे 500 आए, ऐसा कोई गुणात्मक राजस्व प्रणाली इसके पास नहीं है। अगर जिस राज्य में जिस निकाय में ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं हो तो देखिए होता क्या है ना, वो धीरे धीरे वो संस्थाएं ना डैमेज हो जाती है, डेड हो जाती है आने वाले समय के बाद, क्योंकि यह इसके पास अतिरिक्त बोझ हो जाएगा अनुदान का। तो राज्य सरकार है, केंद्र सरकार है, फिर बाद में क्या होगा कि किसी और मद से पैसा निकाल के देगी ना इसको, क्योंकि फिर उसके बाद इसके साथ ये घटनाक्रम देखने को मिलेगा तो इसके राज्य और केंद्र के अनुदान पर पूर्णतः जीवित होने वाली संस्था बन जाएगी। तो यह कहीं ना कहीं इसके जो उद्भव का कारक बनाया गया, सत्ता का विकेंद्रीकरण किया जाए, लोगों की भागीदारी बढ़ाया जाए, तो उस कॉन्सेप्ट में कहीं ना कहीं आघात पहुंचेगा। तो ये सब चीजें उभर कर सामने बाद में आएगी। तो स्थिर राजस्व के संदर्भ में बात देखिएगा यहाँ पर कि भारत में नगर पालिका राजस्व व्यय एक दशक से अधिक समय सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का लगभग एक प्रतिशत पर ही स्थित है। ध्यान रखिएगा स्थिर है, जबकि इसके विपरीत ब्राजील जैसे देश में सकल घरेलू का उत्पाद चार प्रतिशत और दक्षिण अफ्रीका में सकल घरेलू उत्पाद का छह प्रतिशत नगर पालिका राजस्व व्यय किया जाता है। तो सोच के देखिए कि हमारे देश में एक प्रतिशत जीडीपी का खर्च किया जाता है नगर निकायों पर, नगर पालिका या राजस्व व्यय किया जाता है। वहीं पर अन्य राज्यों के देशों की तुलना की जाए जहां चार प्रतिशत लेकर छह प्रतिशत तक व्यय किया जाता है। तो मात्रा भी होगा, गुणात्मक मात्रा भी बढ़ेगा और भी चीजें उभर कर सामने आएगी। साथ ही साथ ही साथ न्यूनतम पूंजीगत व्यय किया जाता है, जैसे प्रशासनिक लागत में, जिस प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर व्यय में, ब्याज और वित्त शुल्क के रूप में नगर पालिका के प्रति प्रतिबद्ध व्यय बढ़ा रहा है, लेकिन पूंजीगत व्यय न्यूनतम है। अर्थात एसेट निर्माण करने का कॉन्सेप्ट यहाँ न्यून है, जहाँ से पैस एस मनी को जनरेट किया जा सके, आय को जनरेट किया जाए, पूंजीगत व्यय को जनरेट किया जाए न्यूनतम है। तो इस सब चीज़ों को कवर किया जाना चाहिए आप लोग को। साथ ही साथ अप्रभावी राज्य वित्त आयोग है। लगातार आप देखते होंगे राज्यों में कि राज्य स्थानीय निकाय चुनाव, जो स्थानीय निकाय जो तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन है, उसमें चीजें उभर कर सामने आई थी कि किस प्रकार से राज्य वित्त आयोग का गठन करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए सरकारों ने नियमित और समयबद्ध तरीके से राज्य आयोग की, राज्य वित्त आयोगों की गठन नहीं किया है, जबकि इन्हें प्रत्येक पांच वर्ष पर स्थापित किया जाना अपेक्षित है। इसका परिणाम देखा गया कि अधिकांश राज्य में राज्य वित्त आयोग स्थानीय सरकारों के निधियों के नियम आधारित जो अंतरण है सुनिश्चित करने में प्रभावी नहीं रहे। अब लगातार इनका गठन होगा ही नहीं तो वो कैसे वो काम करेगी, ये भी सोचने वाली बात है ना कि किस प्रकार से नगर निकाय राज्य वित्त आयोग, जैसे हमारे देश में पांच प्रत्येक पांच वर्ष पर वित्त आयोग का गठन किया जाता है ना, पूरे देश के राज्यों में जो भी हमारे यहाँ राज्य है, केंद्र शासित प्रदेश, उनको किस प्रकार से अपने एसेट को डेवलप करना है या किस प्रकार से राज्य केंद्र अनुदान देगा, कितना वित्त उसके लिए आवंटित किया जाए, ये रेगुलर वे से पांच वर्ष पर निर्धारण किया जाता है ना। तो उससे क्या होता है कि सरकारों के बीच, राज्यों के बीच एक विश्वसनीयता बना ही रहता है। पर यहाँ पर वो स्थिति देखने को नहीं मिलती है, तो जाके सिस्टम कोलैप्स करने की संभावना बन जाती है। अब देखिएगा जब ये सब बातें होगी रिपोर्ट की, तो अब नगर निग-, नगर निगम क्या है इसकी भी आप लोग चर्चा सुन लीजिए, ताकि देखिए होगा एग्जाम यहाँ से प्रश्न पूछा गया है, लगातार प्रश्न पूछा जाता है, जिसमें आपको भारत में नगर निगम 10 लाख से अधिक लोगों की आबादी वाले किसी भी महानगर या शहर के विकास के लिए उत्तरदायी एक शहरी स्थानीय निकाय है। तो ध्यान रखिएगा इसका निर्माण तभी होगा जहां जिस नगर का जनसंख्या 10 लाख से अधिक हो, 10 लाख या 10 लाख से अधिक हो। तो सबसे पहले PT में तो यही पूछा जाता है आप लोग से, ये पूछा भी गया है, ऐसा नहीं कि मैं ऐसे ही लिख दिया हूँ, प्रश्न पूछा गया है।
महापालिका, महानगर पालिका, नगर निगम, नगर पालिका, नगर निगम, सिटी कॉरपोरेशन आदि इसके कुछ अन्य नाम भी इसके पुकारे जाते हैं। हर स्टेट में अलग अलग नाम से पुकारा जाता है नगर निगम को। राज्यों में नगर निगम की स्थापना राज्य विधानसभाओं के अधिनियमों द्वारा केंद्र शासित प्रदेशों में संसद के अधिनियमों के माध्यम से की जाती है। अब आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है यहाँ, नगर निगम की स्थापना की प्रकृति क्या है? तो संसद अधिनियम से भी बनता है और जो विधानसभा है राज्यों की उसके नियम से भी बनता है। संसद के नियम से किससे बनेगा? जहां पर केंद्र शासित प्रदेश है, जैसे अभी जम्मू कश्मीर है, लद्दाख है और और भी राज्य जैसे केंद्र शासित प्रदेश है, उन राज्यों में आपको दिल्ली जैसे केंद्र शासित प्रदेश में भी आपको यह संसद के नियम से ही बनेगा। जहां पर विधानसभा है वहां पर आपको वहां की विधानसभा द्वारा इसको इसका निर्माण किया जाएगा, नियम बनाया जाएगा। नोट याद रखिएगा, नोट याद करना क्या है, नगर पालिका अपने कार्यों के संचालन के लिए संपत्ति राजस्व पर अधिक निर्भर करती है। संपत्ति कर ध्यान रखिएगा, प्रश्न आपको PT में पूछा जा सकता है, नगर पालिका अपने राजस्व का सबसे अधिक किस पर निर्भर या किससे आय प्राप्त करती है? तो आय प्राप्त करती है संपत्ति कर से। ध्यान रखिएगा, संपत्ति कर से, अर्थात टैक्स से, अर्थात नगर नगरों में जो संपत्ति टैक्स लिया जाता है उससे सबसे ज्यादा राजस्व प्राप्त करती है। तो ये प्रश्न आपसे पूछा गया है PT में, अब आगे भी पूछा जा सकता है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर नोट याद रखिएगा, प्रथम जो है नगर निगम, जो प्रथम नगर निगम वर्ष 1688 में मद्रास में स्थापित किया गया था। उसके बाद 1726 में, 1688 याद रखिएगा मद्रास, 1726 मुंबई और कलकत्ता में नगर निगम स्थापित किए गए थे। तो आज़ादी से पूर्व भी नगर निगम स्थापित किए गए हैं। तो यह PT फैक्ट में आप लोग को स्टेट pcs के PT फैक्ट में पूछा जाता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये सब प्रश्न लगातार पूछे जाते हैं। संवैधानिक प्रावधान क्या है इसे भी आप लोग जान लीजिए, एक सेकेंड। संवैधानिक प्रावधान क्या है इसके संदर्भ में भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत 40 के तहत, अनुच्छेद 40 के तहत शामिल, शामिल करने के अलावा स्थानीय स्वशासन की स्थापना के लिए कोई विशिष्ट प्रावधान नहीं किया है। ध्यान रखिएगा, 40 को शामिल करने के अलावा स्थानीय स्वशासन की स्थापना कोई विशिष्ट प्रावधान नहीं है। हालांकि चौहत्तरवें संविधान संशोधन जो किए गए थे, तिहत्तरवा चौहत्तरवा, तिहत्तरवा में को ग्रामीण स्थानीय स्वशासन की बात करता है, चौहत्तरवा शहरी स्थानीय स्वशासन की बात करता है। उसी में चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे, बिरानवे में नाइनटीन नाइन्टी टू में संविधान के एक अतिरिक्त भाग आपको नौ ए जोड़ा गया। ध्यान रखिएगा, नौ ए जोड़ा गया, सम्मिलित किया गया, जिसमें नगर पालिका और नगर पालिकाओं और नगर पालिकाओं के प्रशासन से संबंधित चर्चा करता है। जैसे चौहत्तरवां तिहत्तरवां संविधान संशोधन स्थानीय शासन प्रशासन की बात करता है ना, वैसे ही चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा आपको शहरी नगर नगर निगम से संबंधित, नगर पालिकाओं से संबंधित प्रशासन की बात करता है, इसे नियम की बात करता है। तो ये सब चीजें याद रखिएगा। साथ ही यह अनुच्छेद, एक सेकंड, ये बहुत नीचे चला जा रहा है ना, कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं पढ़ देता हूँ, आप लोग समझिए नीचे ड्रिप ड्रिप चला जा रहा है, कुछ इशू होगा। इसमें 243 पी और 243 जेड जी शामिल किया गया अनुच्छेद इस अधिनियम में, उसके तहत नगर पालिकाओं को अनुसूचित किया गया। यह बारहवीं अनुसूची में शामिल है, ध्यान रखिएगा बारहवीं अनुसूची में शामिल है, बारहवीं अनुसूची में शामिल है। और बारहवीं अनुसूची में कुल 18 विषय है। तो कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो इस सूची में 18 विषय हैं, बारहवीं तो जो स्थानीय प्रशासन से संबंधित जो सूची है ग्यारहवीं अनुसूची, उसमें कितने विषय हैं, ध्यान रखिएगा उसमें कितने विषय स्थानीय प्रशासन से संबंधित। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत कितने विषय शामिल है। लगातार यूपीएससी, पीसीएस, यूपीएससी में स्टेट पीसीएस के एग्जाम में पूछा जाता है स्थानीय प्रशासन और नगरीय प्रशासन के विषय से संबंधित, मद से संबंधित। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि स्थानीय प्रशासन के लिए कितने विषय आरक्षित है। तो चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे बात करेंगे आगे बढ़ने से पहले आप लोग यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। कमेंट में जो प्रश्न पूछे जाते हैं लगातार उस पर आप लोग भाग लीजिए ताकि आप एक्टिव मोड में काम करें। बहुत से स्टूडेंट लगातार सही उत्तर दे रहे हैं, इससे बहुत सी चीजें आप लोग सीखने को मिलेगा। इसी तरह लगातार प्रयास करने से ही रिजल्ट आपका होगा। ऐसा सोच रहे हैं कि मैं अभी नोट्स बना लूंगा, उसके बाद जाके उसे याद कर लूंगा, एक समय बाद उससे राइटिंग करूंगा, तो आप निश्चित होकर आप दिमाग में डाल लीजिए आपका सिलेक्शन किसी भी आधार पर नहीं होगा। समय के साथ जो जो चीजें की कराई जा रही की जा रही है वही काम करते चलिए, उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। आज प्रश्न पूछा जा रहा है तो आज ही प्रश्न आप उसका उत्तर देने का प्रयास कीजिए। मेंस लिखने को बोला जा रहा है तो आज ही लिखिए। कोई नोट्स क्रिएट करने को बोला जा रहा है, खुद से बना के भेजने को बोला जा रहा है ग्रुप में, वो कीजिए। और सभी स्टूडेंट करते हैं, देखिए ध्यान रखिएगा, जो जो सफल होते हैं ना वो लगातार प्रयास करते हैं, और जो लगातार प्रयास करते हैं ना उनका कभी असफल हो ही नहीं सकते हैं, ध्यान रखिएगा, क्योंकि वो दिन पर दिन निखरते जाते हैं। मान लीजिए आज दस परसेंट उनका नॉलेज है, आने वाले कुछ दिनों में ही उनका बीस परसेंट नॉलेज हो जाएगा। गेन नॉलेज जो किसी चीज़ को एडॉप्ट करना है उसी पर धीरे धीरे ये बढ़ता जाता है। एक समय ऐसा आएगा हंड्रेड परसेंट आपका हो जाएगा, आपका रिजल्ट हो जाएगा। तो लगातार प्रयास कीजिएगा तो ही ना होगा। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति विशेष खुद को ओवर स्मार्ट समझेगा, नहीं मैं तो कर ही लूंगा, तो ओवर स्मार्टनेस हमेशा बर्बादी की ओर ले जाता है।
ध्यान रखिएगा, ओवर स्मार्ट यहाँ नहीं बनना। सिलेक्शन लेना है तो चीज़ों को उसी के अनुसार काम करना जैसे बोला जाता है, नहीं तो होगा क्या, देखिए इससे हमारी टीम को या हमारे लोगों को कुछ होना जाना नहीं है। आपका चयन नहीं होगा तो उससे दस लोग और भी जुड़ सकते हैं ना, ब्रांडिंग कर दिया जाएगा या तो किसी पास आउट स्टूडेंट को ला के यहाँ पर बैठा दिया जाएगा जो मेरे संस्थान में पढ़े ही नहीं, दस लोगों पचास लोगों को ला कर रख दिया तो बहुत सा व्यू क्रिएट हो जाएगा कि नहीं ये संस्थान रिजल्ट देता है। पर मैं चाहता ओरिजिनल कैंडिडेट ही रिजल्ट दे। आपको मैं ओरिजिनल कैंडिडेट, अभी कुछ लोगों का चयन हुआ है जो मेरे साथ जुड़े हुए थे, उन लोगों को मैं ग्रुप पर उनके कुछ चीज़ों को डॉक्यूमेंट को शेयर करूंगा। आप देखिएगा कि उन लोग कैसे कैसे अपना चयन दिए हैं। आज वो गूगल मीट पर हो सके वो लोग जुड़ जाएं, उन लोगों को बुलाया गया, इन्वाइट किया गया है। तो आप लोग समझिएगा कि चीज़ें कैसे करनी है। जो लगातार प्रयास करते हैं उनका चयन लिखा हुआ है, बस है ना, वो किस आधार पर चयन किस साल लेना आप पर डिपेंड करता है। वो 2022 में चयन लेना है या 2030 में चयन लेना है, ये आप पर डिपेंड करेगा। तो जो व्यक्ति कितना जल्दी अपना चयन लेता है उस पर ही डिपेंड। सारी चीज़ें आप लोगों को दी जा रही है, एग्जाम ओरिएंट चीज़ें दी जा रही है, कोई बकवास की चीज़ें बताई नहीं जाती। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें रखी है यहाँ पर, हर चीज़ को एग्जाम ओरिएंट चीज़ों को ही कवर किया जाता है। तो चलिए, एक प्रश्न था परसों मैंने पूछा था, तो कुछ लोगों ने देने का आंसर देने का प्रयास किया था, कुछ लोगों ने बोला कि सर मुझे नहीं ध्यान आ रहा है। तो मैं आप लोग को बोला था ना कि कुछ भी जो समझ में आए वो लिख के भेजिए, पहले लिखने की कोशिश कीजिए। पहला तो आप लोग ये काम कीजिएगा, कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है ना तो उसको लिखने का कुछ भी तो होगा ना, एक दो पॉइंट समझ में आता होगा, उसको लिखने का प्रयास कीजिए। इसी तरह धीरे धीरे आपका आगे आने वाले समय में एक ऐसा समय आएगा जहाँ किसी टॉपिक का प्रश्न पूछा जाता है उस पर आप स्टैंडर्ड आंसर पॉइंट दे सकते हैं। तो चलिए, मैं कल जो परसों प्रश्न पूछा था, क्या ऐसा कारण है जो गांधी और गांधी और बुद्ध के विचारों को भारतीय जो विदेश नीति में जो जगह मिली हुई है अन्य के विदेश नीति में नहीं, अन्य देशों की विदेश नीति में नहीं मिली हुई है। इसके पीछे लॉजिकली यह चीज सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है कि भारत है ना वसुधैव कुटुंबकम की बात करता है, समग्र विश्व की बात करता है, और विश्व के कोई ऐसा देश नहीं है जो समग्र विश्व की बात करता है। पहले राष्ट्रीय हित सर्वोपरि वो लोग रखते हैं। सबसे पहला एक कारण यह है कि भारत के अतिरिक्त कोई अन्य देश भी अपने सौ राष्ट्र की कल्पना को लेकर चलते हैं, पर भारत विश्व के कल्याण की बात करता है। एक कॉन्सेप्ट आपको यहाँ यह समझना। दूसरा कि जो भी सशक्त राष्ट्र है ना, सशक्त राष्ट्र अपनी नीतियों को है ना अपने बाजारीकरण के संदर्भ में देखता है। देखते होंगे कोई भी आप विश्व के कोई भी विदेश नीति, विदेश के शक्तिशाली राष्ट्रों का एग्जाम्पल आप ले लीजिए, जो विश्व में अपनी महत्ता कायम किए हुए अपने एसेट को किस रूप से बेच रहा है, किस रूप से उपयोग कर रहा है, वो बाजारीकरण के संदर्भ में। मान लीजिए वो हथियारों को बेच रहा है तो या किसी टेक्निक को बेच रहा है तो उसमें उसका हिडन एजेंडा क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट सोचने वाली बात है। वो बार्गेनिंग सिस्टम को डेवलप किए हुए, वो अमेरिका की बात हो, रूस की बात हो, फ्रांस की बात हो, इजराइल की बात हो या किसी भी और देश की बात हो, सभी लोग गांधी बुद्ध को मानते हैं व्यक्तिगत तौर पर, सभी राष्ट्र इसे प्रोत्साहित करते हैं इनकी विचारधारा पर, अपने विदेश नीति में कायम नहीं रखते हैं। अब मान लीजिए जो नाटो संगठन देश है, क्या कभी भी गांधी और बुद्ध के विचारों को कायम कर सकता है? सोच के देखिए, जिनका बेस ही बेस ही बाजारीकरण या इस प्रकार के नेसेसिगेशन के कॉन्सेप्ट पर डेवलप है, जिसका ओरिजिन हुआ है। तो देखिए यहाँ पर समझिएगा, जो विश्व वसुधैव कुटुंबकम की बात करेगा, जिसके आइडियोलॉजी में होगा वसुधैव कुटुंबकम, वही देश है ना गांधी और बुद्ध के विचारों को लेकर चल सकता है, क्योंकि यह विचारधारा उसके साथ कोऑर्डिनेट है। जहाँ पर गांधी जी के पूरे संपूर्ण विचारधारा को देखिए, या महात्मा बुद्ध के, या हमारे जो भी विचार है उनके समग्र विचार को देखिए, उनका ठोस मूल क्या निकल कर आएगा, यही निकल कर आएगा वसुधैव कुटुंबकम, या वसुधैव के कहने के मतलब विश्व के साथ कल्याण के साथ हमें काम करना है, और विश्व का, विश्व को एक संसाधन के रूप में देख के आगे या नीतियों को आगे बढ़ाने की बात करता। तो ये चीज आप लोगों को समझनी होगी कि विदेश नीति निर्धारण उसके इतिहास में छिपा होता है। ध्यान रखिए, किसी भी देश के ना विदेश नीति उसके इतिहास में ही खंगाला जा सकता है कि हमारा इतिहास कैसा रहा है, ठीक ना। ये चीज आप लोग को समझना होगा। और इसी के कॉन्सेप्ट के आधार पर जब हम पॉलिटी का क्लास लेंगे ना, तो उसमें आप लोग को भारतीय विदेश नीति और अन्य देशों को विदेश नीति का जनरल कॉन्सेप्ट आप लोग को समझाऊंगा। उसके बाद आपको जीवन में कभी ऐसा दिक्कत नहीं होगा कि आप इन चीजों को लेकर कभी भी कंफ्यूजन होंगे। देखिए, मैं लगातार आप लोगों से बात करता हूं ना कि जो एमएनसी कंपनियां, मल्टीनेशनल कंपनियां हैं, जैसे गूगल है, अमेजन है, आप लोग नाम सुनते होंगे ना, किसी देश की आंतरिक नीतियों को चेंज करने की शक्ति रखता है, रखता है कि नहीं? जैसे आईएमएफ हो, आईएमएफ भी एक प्रकार का क्या है, अमेरिकी एसेट का उपयोग करने वाला संस्था है ना, सबसे ज्यादा अनुदान देता है। तो अमेरिका जो बोलेगा वही काम करेगा ना। अमेरिका, अमेरिका क्या बोलेगा, जब एमएनसी कंपनियां है, जो अमेजन है, गूगल है, वो बोलेगी वही काम करेगी ना। आप हैजनहावर का एक स्टेटमेंट सुने होंगे, हाल ही में मैंने उस पर चर्चा भी किया था कि राष्ट्रपति के पास शक्तियां नहीं होती, शक्तियां प्रयोग कौन करती, अदृश्य शक्तियां। अदृश्य शक्तियां क्या है, अदृश्य शक्तियां यही सब होता है जो पर्दे के पीछे से सरकारों को नीतियां देते। और ये सभी विश्व के सभी देशों में, ऐसा नहीं कि भारत में नहीं है, भारत में भी ऐसे लोग हैं जो हिडन रूप से चीजों को कवर करवाते हैं और करते भी है, क्योंकि ये सरकार सरकार के वो ऐसे अंग है जो देश को चला रहे हैं ना।
तो ये समझिए कि अब इसके संदर्भ में मैंने नेपाल का आपको एग्जाम्पल दिया था, याद होगा, नेपाल का एग्जाम्पल जहां से राजशाही से लेकर लोकतंत्र लाया गया। देखिएगा आईएमएफ का रिपोर्ट दिया गया था। उसी प्रकार आपको भूटान का कॉन्सेप्ट देखे होंगे, भूटान में भी देखेंगे आईएमएफ का उदारीकरण का नीति लाया गया, भारत में भी उदारीकरण का नीति लाया गया था। तो उसमें आईएमएफ ने कुछ लिस्ट दिया था, वो लिस्ट क्या था, कुछ अपनी नीतियों को परिवर्तन करना है। तो देखिए उसके पीछे हिडन मकसद क्या होता है, कुछ एमएनसी कंपनियों के संदर्भ में उनको मुनाफा, उनको उसके समय उसके बाजार को क्रिएट करना होता है। अब मान लीजिए उन्नीस सौ इक्यानवे का ही उदाहरण ले लीजिए आप। उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले भारत की बाजार की प्रकृति कैसी थी, आप सोच के देखिएगा। आप आज जाकर उन्नीस सौ इक्यानवे के नीति को पढ़िएगा, वहां पर देखिए भारतीय बाजार की प्रकृति पहले कैसे थी। आईएनएफ, आईएमएफ ने कुछ रुपया देने, देने को बोला, उसके एवज में क्या बोला था, लिस्ट कुछ दिया था कि आप बाजार को ऐसे कीजिए। तो बाजार किसके लिए करेगा, किसी सरकार के लिए करेगा नहीं ना। एमएनसी कंपनियां हैं, बहुत से फील्ड के एमएनसी कंपनियां, उनके लिए बाजार ओपन करना है आपको। बाजार ओपन कीजिएगा तो उसी को उन्होंने लोकतंत्र का नाम दे दिया है। ध्यान रखिएगा, लोकतंत्र का नाम दे दिया है कि अगर आप ऐसे करेंगे तो लोकतंत्र व्यापक रूप से उभर कर सामने आएगा। तो यह हिडन अदृश्य शक्तियां यही काम करती है। और जब मैं पॉलिटी की क्लास आपको लेंगा ना, इसका कॉन्सेप्ट को मैं समझा दूंगा आप लोग किस रूप से कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ है। और देखिए आप मेरे चैनल पर आए ना तो नए तरीके से चीजों को पढ़ना शुरू कर दीजिए। लोकतंत्र केवल है ना लोगों के शासन का नाम नहीं है। आप पढ़ते होंगे ना, विल्सन जी का एकदम कोटेशन है, लोकतंत्र क्या है, लोकतंत्र वैसे है जो लोगों का भागीदारी है और लोगों के द्वारा शासन किया जाता है और लोगों के द्वारा जो अभिशासन किया जाता है उसी को लोकतंत्र किया कहा जाता है। ये नए उदारीकरण नीति के बाद जैसे ही हम लोग बाजारीकरण कॉन्सेप्ट जैसे ही डेवलप हुआ ना विश्व में, लोकतंत्र का परिभाषा चेंज हो चुका है। और इसको जितने जल्दी आप लोग समझ लीजिएगा ना उसको चीज में देखिए होता है ना, आप लोग जब बहुत से किताबों का अध्ययन कीजिएगा, बहुत से थिंकरों को चीजों को पढ़िएगा ना, तो आइडियोलॉजी समझ में आ जाए कि विश्व की रणनीति किस ओर जा रही है। अब सोच के देखिए, हम लोग शस्त्रीकरण की बात करते हैं ना, परमाणु विशस्त्रीकरण की, परमाणु के रोक रोक लगाने की बात करते हैं, लगातार बात करते हैं, इस पर कई संस्थाएं काम कर रही है ना, फिर भी हथियारों की रोक की बात करते हैं, आप सुने होंगे बहुत से संस्थाएं का, फिर भी विश्व लगातार परसेंटेज के आधार पर लगातार बढ़ रही हथियारों के खेप बढ़ाने में आया, विश्व में आयात बढ़ रहा, रूस सबसे बड़ा परमाणु हथियार है जिसके पास, अमेरिका उसके बाद है। तो कॉन्सेप्ट है, थ्योरी है, फिर भी इसके लिए काम कर रहा है देश। इसके पीछे लॉजिकली यही है कि कथनी और करनी में कहीं ना कहीं अंतर है। इसको जब आप लोग समझ जाइएगा ना, आप पॉलिटिकल क्लास जब होगी ना तो मैं उसमें कवर करूंगा, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। अभी बस इतना ही समझिए कि जो चीजें आप लोग पढ़ रहे हैं ना कॉन्सेप्ट में, उसके स्वरूप में परिवर्तन हो गया। 2022 की स्थिति को अगर जाना जाए, जो आप किताब में 1970 के दशक का, 1980 के दशक का, 90 के दशक का कॉन्सेप्ट लेकर चल रहे हैं ना, 2022 में उसकी प्रकृति चेंज हो चुकी है। तो इस प्रकृति को जब तक आप नहीं समझिए ना तो 2022-23 में एग्जाम दीजिएगा, वो नहीं हो पाएगा। अब मान लीजिए 2022 का कॉन्सेप्ट पूछ रहा है और आप दे रहे हैं दो उन्नीस, दो हज़ार सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर अस्सी के दशक का कॉन्सेप्ट दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपके चयन को ये रोक देता है। और बहुत से लोग स्टूडेंट देखते होंगे ना कि बोलते हैं कि मेरा चयन कुछ नंबर से छूट गया, उसके पीछे लॉजिकली कारण यही है। उनके पास नॉलेज की कमी नहीं है, उनके पास लेखन क्षमता की कमी नहीं है, उनके पास उन कॉन्सेप्टों की कमी है जो वर्तमान में चल रही है। तो आप इसे समझिएगा, आने वाले समय में हम बात करेंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। देखिए, चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम कराने की मांग को सरकार ने विरोध किया, एक जनहित याचिका दायर किया गया, तो उसी में यह बातें उभर कर सामने आई, जिसमें जैसे आप लोग देखते होंगे जजों की नियुक्ति जो न्यायपालिका में की जाती है कॉलेजियम व्यवस्था के संदर्भ में, उसी पैटर्न पर सुप्रीम कोर्ट में चुनाव आयुक्त, जो हमारे चुनाव आयुक्त होते हैं, 3 सदस्यीय कॉलेजियम से कराए जाने की मांग पर विचार कर रहा है। कोर्ट ने कई याचिकाएं लंबित है जिसमें मांग की गई कि सीबीआई निदेशक और सीवीसी जो मुख्य सतर्कता आयुक्त होता है की तरह ही तीनों चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्तों और दो चुनाव आयुक्त जो होते हैं उनकी नियुक्ति प्रधानमंत्री, भारत के प्रधान न्याय न्यायाधीश जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे और राज्यपाल के, एक सेकंड में यहाँ पर पेन चेंज कर दूं क्योंकि यहाँ पर केवल रेड ही रेड है तो आप लोगों को रेड रेड समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पर देखिए बात, यहाँ देखिए प्रधान न्यायाधीश की बात की गई है, चीफ जस्टिस इंडिया की बात की गई, लोकसभा नेता विपक्ष के नेता की बात की गई, 3 सदस्यीय कॉलेजियम करे, अर्थात जनहित याचिका में बात की गई है कॉलेजियम में गठित किया जाए, इसमें कौन कौन व्यक्ति होंगे, एक पीएम होंगे, दूसरा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे और तीसरा सदस्य कौन होगा, लोकसभा विपक्ष का नेता जिसे लेफ्ट एलओपी कहा जाता है लोग। इन तीनों के कॉलेजियम व्यवस्था के संदर्भ में आप चुनाव आयुक्त और सीबीसी की नियुक्ति करेंगे। सीबीआई की नियुक्ति जिस तरह की जाती है उसी आधार पर मुख्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति कर सकते हैं। तो एक कॉलेजियम सिस्टम को डेवलप करने की बात की जा रही है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बात की गई 5 सदस्यीय संविधान पीठ बैठी हुई उस पर विचार कर रही है, अभी विचार हो रहा है, इस पर अंतिम निर्णय क्या आएगा उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। उससे पहले कुछ केंद्र सरकार ने कुछ बातें बोली है तो वो समझने की जरूरत है। देखिए यहाँ पर केंद्र सरकार ने कहा है कि कोर्ट इस मामले में आदेश नहीं दे सकता है क्योंकि यह संवैधानिक नीति के जुड़ा मसला है साथ ही साथ ही ऐसा करना संविधान संशोधन होगा। अगर ऐसी कोई प्रक्रिया होगी भी तो हम संविधान संशोधन के आधार पर ही कर सकते हैं, न्यायिक निर्णय पर नहीं कर सकते, अर्थात न्यायिक सक्रियता का जो कॉन्सेप्ट है उसके आधार पर हम नहीं कर सकते, उसके लिए हमको संशोधन करना होगा। और यह जो मामला है ना, ये संसदीय मामला, ये संसद का अधिकार क्षेत्र आता है, न कि विधायिका के, सॉरी न्यायपालिका के अधिकार क्षेत्र में आता है। तो आपको यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है कि जो मांग की गई है चुनाव आयुक्त के नियुक्त कॉलेजियम की व्यवस्था क्यों, क्या यह, एक सेकेंड कहाँ चला गया जी, क्या यह न्यायपालिका के सशक्त होने की स्थिति का द्योतक है या विधायिका के शक्तियों के लोप होने की द्योतक है? इस प्रकार से प्रश्न आपको क्लियर करके पूछ सकता है। इसमें आपकी राय पूछ सकता है, इसके संदर्भ में बहुत से एग्जाम्पल उसको पूछ सकता है। इस पर मैंने पॉलिटी क्लास में कवर भी किया था आपको, जब ब्रिटिश मॉडल से लेकर संसदीय अमेरिकी मॉडल में न्यायपालिका का जो हस्तांतरण हो रहा था उस कॉन्सेप्ट में आपको मैंने समझाया भी था। यहाँ पर देखिए संविधान के अनुच्छेद 342 दो बदलने जब भी बात होगी, जब संविधान संशोधन की बात होगी ना, तो यहाँ पर कौन कौन से एक्ट बदले जा सकते हैं, तो 324 दो याद रखिएगा, बदलने की जरूरत पड़ जाएगी। इसके कोर्ट ने का निर्णय लेना है तो इसमें क्या जोड़ा जाए या क्या बदला जाए ये सबसे पहले स्पष्ट होना चाहिए। लेकिन कोर्ट ऐसा नहीं कर सकता है क्योंकि ये संवैधानिक नीति का मुद्दा होने के अलावा सीधे तौर पर संविधान संशोधन करना होगा, क्योंकि चुनाव आयोग का कहाँ चर्चा है, संविधान में चर्चा है। तो इससे जो संवैधानिक संदर्भ, ये मूल ढांचा के संदर्भ में भी आता है। तो जब भी बात की जाएगी ना तो आपको इसको संवैधानिक संशोधन करना होगा। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि याचिका के मोटे तौर पर उनकी ये दलीलें हैं। वेंकट रमन रमनी जो है आगे ने कहा कि संविधान सभा की लंबी बहस होने के बाद अगर इसे मसौदा मंडल मॉडल बन, अपनाया जा सकता है तो मसौदा तैयार किया जा सकता है, उसके अनुसार काम किया जाता है। इसके बारे में कुछ और बातें उभर कर सामने आई है। देखिए यहाँ पर संविधान निर्माताओं के सोच के खिलाफ होगा और इस प्रकार के हम कोई कॉन्सेप्ट जनरेट करते हैं जिसका कॉलेजियम व्यवस्था को हम लाते हैं जैसे न्यायपालिका में है, तो इसके बारे में कानून का न न होना संविधान निर्माताओं के सोच के खिलाफ नहीं है। तभी जस्टिस रोहतगी ने अटॉर्नी जनरल से पूछा, क्या आप इस बारे में कोई कानून या कोई प्रक्रिया या कोई तंत्र बनाया है? तो इसके संबंध में कुछ प्रश्न क्रिएट किया गया। वहीं पर कहा गया है उनके द्वारा, अटॉर्नी जनरल के द्वारा, कि राष्ट्रपति को विवेकाधिकार है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि संसद मौन हो तो कोर्ट परामर्श जारी कर दे। कहने का मतलब है अटॉर्नी जनरल के द्वारा बोला गया, अगर इस प्रकार की नियुक्ति की जा रही है, नहीं की जा रही, तो यह संसद मौन है, यह कभी नहीं समझा जाए। संसद अपना काम करती है, कर रही है, इसका मतलब इस संदर्भ में आप परमादेश जारी नहीं कर सकते हैं। यह बात अटॉर्नी जनरल के द्वारा दी गई है। और परमादेश क्या होता मैं आप लोगों को पहले भी चर्चा कर चुका हूं, तो इस सब चीजों को कवर करना होगा आप लोगों को। क्या अगर संसद कानून बनाए, बनाए कि राष्ट्रपति ही अथॉरिटी होंगे तो संसद तभी दखल देगी जब कोई गैप हो और कोई उसको भरना हो या फिर राष्ट्रपति ठीक ना किया हो। तो देखिए यहाँ बात है, अगर मान लीजिए कोई नियुक्ति नहीं की गई है, गैप हो गया, मान लीजिए 2019 में लास्ट चयन हुआ मान के चलिए, और 2022 तक चयन नहीं हुआ, तो उसके बीच गैप हो गया, तो राष्ट्रपति अगर यूज नहीं कर रहा है तो इसके पीछे संसद कार्य करेगी, न कि न्यायपालिका। ध्यान रखिएगा यहाँ पर। ऐसे ही बहुत सी बातें की गई जो वर्तमान में आपको ये चीजें उभर कर सामने आती है। यहाँ पे एक बात और दी गई है, तीनों चुनाव, यहाँ पे एक और याचिका दायर की गई थी जिसको आप लोगों को जानना चाहिए। ये तो मामला था, कॉलेजियम का मामला तो था ही, साथ ही साथ तीन चुनाव आयुक्तों को बराबरी का अधिकार दिया जाए। यहाँ पर देखते होंगे मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं, दो इनके दो सहभागी चुनाव आयुक्त होते हैं जो इनको काम करने के लिए आपको देते हैं, मदद करते हैं, पर इनकी नियुक्ति है ना, स्तर तीनों एक ही होता है, पर कार्य के जो कार्य होगा ये दोनों इसके अंडर काम करते हैं। तो यहाँ पर यह बात की गई थी, की गई है कि जो अन्य जो दो चुनाव आयोग जो आयुक्त हैं उनको है ना बराबरी का अधिकार दिया जाना चाहिए, संरक्षण देने के चुनाव आयोग का स्वतंत्र सचिवालय होने की बात की गई याचिका में। चुनाव आयोग को अलग बजट कंसोलिडेटेड फंड डेवलप किया जाना चाहिए, अलग से एक बजट बात की गई, और साथ ही चुनाव आयोग को नियम बनाने की शक्ति देने की मांग की गई। मैं तो कॉलेजियम के संदर्भ में तो बातें जो की जा रही है वो मैं सही मानता हूँ कि नहीं, कॉलेजियम व्यवस्था इसके सभी संवैधानिक पक्षों की जांच करने के बाद ही की जानी चाहिए। पर इसमें जो दो चीजें हैं कि और ये चुनाव आयुक्त की बराबरी का दर्जा, तो फिर मुख्य चुनाव आयुक्त का कॉन्सेप्ट कैसे होगा? तो ये नहीं मैं मानता हूँ कि ये नहीं होना चाहिए। मुख्य चुनाव आयुक्त तो होते हैं, उनको एक विशेष प्रावधान, विशेष अधिकार होना चाहिए, इसलिए बराबरी का अधिकार तो मैं नहीं बोलूंगा दिया जाना चाहिए, पर दो चीजें दो और इसके अतिरिक्त जो बातें की गई मैं उसके समर्थन में हूँ। जैसे चुनाव आयोग को स्वतंत्र सचिवालय होना ही चाहिए, चुनाव आयोग को एक अलग बजट ये कंसोलिडेटेड फंड होना चाहिए जो जिससे वो अपने मद पर काम कर सके। अब होता है कि चुनाव से पूर्व चुनाव कराया जाता है, लोकसभा चुनाव मान लीजिए कराया गया, तो उससे पहले फंड क्रिएट किया जाता है। ऐसा नहीं कि वार्षिक रूप से इसे फंड क्रिएट करके दिया जाता है, ऐसा नहीं, इसके पास फंड जनरेट करने की कोई व्यवस्था ही नहीं है।
ध्यान रखिएगा, यह होना चाहिए इसके पास, क्योंकि देश के लोकतंत्र को जीवंत करने के लिए बहुत से कार्य इसको करने पड़ते हैं। तो इसके लिए इसके पास एक एक्स्ट्रा फंड डेवलप, डेवलप होना जिससे वो एसेट क्रिएट कर सके और खुद को सशक्त कर सके। दूसरा और एक बात है, चुनाव आयोग के नियम बनाने की शक्ति भी दी जानी चाहिए। अब ऐसा नहीं कि ये केवल सरकार को ही सूचित करता रहे, सरकार उसके बाद नियम बनाए, या न्यायपालिका अपने निर्णय द्वारा कुछ कॉन्सेप्ट, जैसे नोटा का कॉन्सेप्ट हो या आप इलेक्ट्रॉनिक मशीन लागू करने का कॉन्सेप्ट हो, इसके संदर्भ में क्या हुआ, संसदीय और न्यायपालिका निर्णय के द्वारा आया, ना कि आपको चुनाव आयोग किसी नियम कानून के द्वारा लाया गया। तो ध्यान रखिएगा, आयोग को स्वतंत्र इतना जरूर करना चाहिए जिसके बाद उस नीतिगत फैसले अपना स्वयं के स्तर पर ले सके या प्रशासनिक फैसले ले सके, जिस पर आप मान लीजिए आप कोई परिवर्तन करना हो, जैसे एक देश एक चुनाव करना है ना, बात चल रहा है ना, इस पर सर, सभी एस्पेक्ट इसने दिया, सभी चीजों को, और लगातार चीफ जो चुनाव मुख्य चुनाव आयुक्त है उनके द्वारा बोला भी गया कि एक देश एक चुनाव कराने के लिए चुनाव आयोग सक्षम है। तो देखिए बात है कि इसके पास ऐसी शक्तियां होनी चाहिए, ऐसी एजेंसियां होनी चाहिए जिसके आधार पर ये काम कर सके। इसलिए कुछ नियम बनाने की शक्ति इन्हें देना चाहिए इनिशियल फेज पर, तब जाकर संसद को लास्ट स्टेज पर है ना कुछ काम कर सकता है इसके संदर्भ में। ऐसा नहीं कि हर बार हम संसद के दरवाजे पे ही रहे, और संसद के एस्पेक्ट कैसे होंगे, किस रूप से वो काम करेगा, चुनाव आयोग किस माइंडसेट से काम करना चाहता है, इसके लिए कुछ शक्तियां उसे दी जानी चाहिए। जैसे हम प्रशासनिक अधिकरण में शक्तियां देते हैं ना न्याय न्यायिक शक्तियों का, अर्थात मृत्युदंड नहीं दे सकते, बाकी चीजों को हम कवर कर सकते हैं अर्धन्यायिक तौर पर, ऐसे ही चुनाव आयोग को भी कुछ शक्तियां इस स्तर पर संसद को दी जानी चाहिए। मैं इसकी भी, इसका भी समर्थन करता हूं कि संस्था को इस प्रकार से सबल बनाने की जरूरत है। नेक्स्ट हम लोग चर्चा करेंगे, ये सब कॉन्सेप्ट है, ठीक ना, कॉन्सेप्ट को समझ जाइए तो आराम आराम से ना चीजों को कवर कर सकते हैं। अब देखिए होता है कि आपसे प्रश्न पूछ देगा क्यों देना चाहिए, क्यों चुनाव आयोग को इतनी शक्ति देनी देनी चाहिए, कहीं ना कहीं संसद अपनी शक्तियों का त्याग कैसे क्यों करेगा, क्यों करना चाहिए संसद को अपनी शक्तियों का त्याग, कि आपके पास अतिरिक्त कार्य है, आपको काम है जन कल्याण करने के संबंधित नियमों को बनाना, न कि संवैधानिक संस्थाओं के संदर्भ में प्रशासनिक नियमों के संदर्भ में आपको नियम कानून बनाना। आपका संसद का अधिकार यह नहीं है, पर आपको अधिकार चुनाव आयोग के बदलाव कर सकता है। मान लीजिए चुनाव आयोग का सदस्य सदस्यों का बदलाव करना है, अभी तीन सदस्यीय मान लीजिए दस सदस्यीय बनाना है, तो इसके लिए आप कर सकते हैं। मैं तो बोलता हूँ इस प्रकार के इस प्रकार के नियम है ना चुनाव आयोग को ही दे देना चाहिए। इसके पीछे लॉजिक यह है ना कि इस प्रकार के भी मान लीजिए परिवर्तन अपने स्तर पर वो करता है, अपने एसेट का उपयोग करता है। चुनाव आयोग में एक व्यवस्था होगा जहां पर इस प्रकार के कॉन्सेप्ट को डेवलप कर सकता है। अब संसद इसके प्रशासनिक कार्यों को भी देख रहा है, देखना चाहता है, इसके जो इस चुनाव आयोग के दौरान जो निर्णय ले रहा है, जिस प्रकार से वो धरातल पर काम करना चाहता है उस पर भी नजर रखता है। तो संसद का यह काम बच गया। संसद का काम है लोगों के लिए काम करना, लोगों के लिए नियम बनाना, जो आम लोग हैं उनके लिए। अब इसके लिए बहुत से संस्थाओं का निर्माण किया जाता है, किया जाता है ना। अब संस्थाओं के निर्माण में संस्थाओं संस्थाओं के अंदर के पार्ट का भी लोक संसद काम करे तो कहीं ना कहीं संसद के अतिरिक्त बोझ ही डेवलप कर रहा है ना, संसद को अतिरिक्त अतिरिक्त कार्य दे दे रहा है। तो संसद लोग लोगों के हित का काम कब करेगा? देखते होंगे लगातार बहस होता है, बहुत से दिन ऐसे ही बर्बाद हो जाता है। इसके पीछे यही बहुत सी चीजें हैं। तो संसद देखिए, संसद क्या करे, एक एजेंसी का निर्माण करे। मान लीजिए कोई भी एजेंसी, मान लीजिए विद्यार्थियों के लिए कोई एजेंसी बनाना है, ठीक है ना, मान लीजिए रोजगार से संबंधित कोई एजेंसी, ऐसा होगा नहीं कभी, पर मान के चलिए कि संसद क्या करती है कि अभी रोजगार नहीं मिल रहा है तो एक ऐसी एजेंसी का निर्माण करता है जो रोजगार क्रिएट करेगा। इसका नाम कोई रोजगार विभाग रख दिया गया, मान लीजिए रोज रोजगार भारतीय रोजगार मंत्रालय रख दिया। अब मंत्रालय के अंदर बहुत से सिस्टम होंगे तो मंत्रालय क्रिएट कर दे, ठीक ना, बस इतना ही काम करे संसद। सभी डायग्राम डायलेमा पर बात करके मंत्रालय का एक मंत्रालय गठित कर दे। अब मंत्रालय के अंदर के पार्ट क्या क्या होंगे, मंत्रालय में गठित समिति ही निर्धारण कर ले, तो अगर उसका अप्रूवल संसद से ले ले, बस इतना ही करें। और यहाँ पर बहुमत का कॉन्सेप्ट होना चाहिए ताकि कुछ भी डिसबैलेंस ना हो। अब संसद क्या करती है, मंत्रालय का भी गठन करती है, मंत्रालय के अंदर के अंदर का जो कॉन्सेप्ट उसका भी डेवलप करती है, उसके भी अधिकार का बात करती है, उसके भी कार्य की बात करती है, उसके भी प्रशासनिक क्षेत्र की बात करती है। तो संसद बस यही करते रह जाती है। तो बाद में पता चलता है dispute of dispute of dilemma बहुत बढ़ जाता है लास्ट में। और संसद अब न्यायिक नियुक्ति की संदर्भ में इसको समझ सकते हैं आप लोग, जब की गई थी तो। तो इसी तरह की चीजों को आपको कवर करना होगा, क्यों किया जाना चाहिए इसके संदर्भ में प्रश्न के उत्तर आपके पास होना चाहिए। देखिए सड़क सुरक्षा पर फिर एक डाटा आया है, लगातार डाटा है, बस डाटा को लिखते चलिएगा। यहाँ पे एक डाटा दिया गया, इसे देख लीजिए आप लोग कि बीते 22 वर्ष में जनसंख्या जो है 36% की वृद्धि हो चुकी है। और सड़क सुरक्षा जो नेटवर्क है उस पर क्या स्थिति है उस पर बात करेंगे। देखिए अभी 14 राज्यों में सड़क सुरक्षा के ऊपर विशेष ध्यान दिया जा रहा है, जिसमें आप नाम सभी का लिस्ट पहले भी चर्चा हो चुका है। अगले छह वर्ष में कार्य किए जाएंगे। सड़क दुर्घटना में होने वाले पचासी प्रतिशत मौतें इन्हीं राज्यों में होती, जिसमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, बंगाल, हरियाणा, असम, महाराष्ट्र, कर्नाटक, राजस्थान, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश सभी राज्यों का नाम है। तो यहाँ पर आंकड़े आप लोगों को कवर करना है। सॉरी।
सॉरी, और 2024 तक दुर्घटनाओं के लिए संख्या में आधी करने का लक्ष्य केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को रखा गया। तो 2024 तक का डाटा आप लोग को याद कवर करना है कि किस प्रकार से वो कम करने की रणनीति बना रहा है सड़क जो हमारा राजमार्ग मंत्रालय, उसके द्वारा भी इसे आप लोग समझना है, चीज़ों को कवर करना है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, इनका हो गया है। अब देखिए ये नए राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं, इस सब PT फैक्ट आप लोग को पूछे जाते हैं स्टेट pcs के एग्जाम में, और राज्यपाल से संबंधित जब भी न्यूज आता है ना स्टेट वाले एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। अगर मान लीजिए बिहार बंगाल में हो रहा है तो यूपी और बिहार में या पूछा जा सकता है, छत्तीसगढ़ में पूछा जा सकता है। अब तो यूनिवर्सल रूप से हर राज्यों के एग्जाम में ये सब प्रश्न पूछा जाता है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम का तो ये सब फेवरेट क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। राज्यपाल की नियुक्ति की गई है डॉक्टर आपको किनका किया गया है, सी वी आनंद बोस बंगाल के नए राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं। तो इनकी नियुक्ति किस रूप से की गई है और इनके बारे में आपको जानकारी ले लेना है। जुलाई में जो जगदीश धनखड़ थे उपराष्ट्रपति पद नामित हुए, तो उनके बाद मणिपुर के राज्यपाल एन गणेशन को मणिपुर के बाद जो अतिरिक्त बंगाल का अतिरिक्त जिम्मेवारी दिया गया था, इस पर आपको इसके बाद अब है वर्तमान में जो है ये इनके द्वारा राज्यपाल की अस्थायी राज्यपाल की नियुक्ति कर दी गई है, जो रा-, राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न यहाँ पर काम करेंगे, ध्यान रखिएगा। और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की यह पहली नियुक्ति भी मानी जाएगी जो अस्थायी राज्यपाल के रूप में, इससे पहले नहीं था, ठीक ना। आप लोग ये सब प्रश्न क्रिएट होगा तो आपको प्रश्न याद रखना है, तो PT फैक्ट भी कवर करते चलना है। चलिए नेक्स्ट हम लोग सी वी सी आनंद को याद रखिएगा, ये केरल के हैं। अब देखिए जी ट्वेंटी की बात हो रही थी, जी ट्वेंटी के बारे में मैंने लगातार चर्चा किया किस प्रकार से भूमिका उसकी बदली है, उन्हीं सभी बातों को यहाँ पर उकेरा गया है। जो स-, जो जी ट्वेंटी का सम्मेलन, बाली सम्मेलन, जो बातें की गई है ना, जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो दिया गया था विश्व को या रूस को जो ये बोला गया कि अभी युद्ध का काल नहीं है, उसके बाद दृष्टिकोण को यहाँ समाहित किया गया है, वही बातें यहाँ पर की गई है। जी ट्वेंटी भारत में जो मंच, जो मंच का जिस रूप से उपयोग किया उसकी बातें की गई है, तो यही सब बातें यहाँ पर की गई है। अंडरलाइन किया हुआ पेपर आप लोगों को ऐप पर अवेलेबल किया जाएगा अंडरलाइन पेपर को, तो आप लोग ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ से तीन सौ पैंसठ रुपये का पैक आता है जिसमें की नोट्स और अंडरलाइन पेपर दोनों दिया जाता है, तो आप लोग वहाँ से कवर कर सकते हैं। तो थोड़ा सा इतना तो कर ही सकते हैं, एक रुपये भी रेट से आपको सालाना आपको दैनिक जागरण की चीज़ें अवेलेबल कराई जा रही है, तो आप इतना तो कर ही सकते हैं। डेली का आपका सौ रुपया खर्चा है, फालतू खर्चा।
अगर कुछ बनना है तो इतना तो किया ही जा सकता है। देखिए, बढ़ती वैश्विक जनसंख्या आपदा या फिर अवसर, इस पर मैं एक न्यूज़ कवर करूंगा आप लोगों को आर्टिकल। देखिए, इस पर बहुत डायलेमा है। ऐसे ही देखिए आर्टिकल में कुछ बातें छुपा ली गई है, कुछ बातें यहाँ उकरी नहीं गई है, अधूरा कम से कम यहाँ पर चीज़ें उभार कर दी गई है। तो उसको आप लोग इसको ना अभी पढ़ लीजिएगा कि इसके डायग्राम को पढ़िएगा भी। मैं इस पर कुछ चीज़ें आपको डाटा अवेलेबल कराऊंगा, उस पर आज मैं रिसर्च करूंगा, कुछ इसके पॉजिटिव पॉइंट को, कुछ नेगेटिव पॉइंट को और इसके दोनों डायलेमा को, क्योंकि मुझे यह अधूरा लगा, कहीं ना कहीं ये कटौती कर ली इस लेख में, तो इस पर अभी विचार देना सही नहीं होगा। क्योंकि देखिए उस पर जब तक आपके एग्ज़ाम ओरिएंटेड चीज़ों को नहीं कवर करता है तो वो चीज़ें पढ़नी नहीं चाहिए ना। उसके देखिए हर चीज़ को डेली हम न्यूज़ को कवर करें और उस पर इतना मेहनत भी किया जाए, उसका आस्पेक्ट एग्जाम में निकले ही नहीं, उभरे ही नहीं, तो ये सब चीज़ें हैं ना आपको कवर करने सोचने वाली होगी बात। वेट कर लीजिए, वेट करके एक दो दिन वेट कर लेंगे हम लोग, इस पर कुछ और भी अलग अलग आस्पेक्ट आस्पेक्ट देख कर कवर कर लेंगे। हालांकि कुछ डाटे हैं, जैसे 1990 के दुनिया में 25% जनसंख्या थी, वर्तमान में जो 2050 तक 14% कमी आ सकती है। तो यहाँ पर ऐसे भारत में भी हो सकता है, क्योंकि देश में शिक्षा स्वास्थ्य जागरूकता बढ़ने पर लोग छोटे परिवार को महत्व देने लगे। वैसे एक तथ्य यह भी है कि भारत चीन जब जनसंख्या घट रही है होगी तब उप सहारा अफ्रीकी देशों जैसे तंजानिया, नाइजीरिया, कांगो में आबादी बढ़ रही होगी। तो दोनों डायलेमा, एक तरफ घटेगा एक तरफ बढ़ेगा, ये सब चीज़ें उभर कर सामने आ रही है। तो यहाँ पर भारतीय संदर्भ में बातें यहाँ जानने की बात होगी। वैसे ही आपको जो एक सेकेंड, जो आठवें अरब शिशु का जन्म हुआ जब दुनिया में, तो उनका अनुमान लगाते हुए संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुतेरेस ने क्या वैसे तो कहा कि यह मौका विविधता के सम्मान, मानवता के लिए साझा लक्ष्यों को दर्ज करने और बढ़ती जीवन प्रत्याशा के साथ साथ स्वास्थ्य सेवाओं के साथ शिशु जन्म दर और मातृ सुरक्षा के सुधार का जश्न मनाने का है। परंतु दुनिया ऐसे लोगों की कमी नहीं है जिन्हें बढ़ती आबादी के कई दुष्प्रभाव दिखाई देते हैं। ऐसे दावे किए जाते हैं कि बढ़ती आबादी का सबसे ज़्यादा असर जन्म लेने वाले बच्चों के स्वास्थ्य, खान पान पर पड़ता है। बच्चों के समुचित पोषण, शिक्षा और खेलकूद के अवसर में मिलता है। ये बातें दोनों डायलेमा आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर याद रखिएगा, पूर्व जो कुरैशी जी हैं, पूर्व मुख्य चुनाव आयोग जो थे Y S Qureshi, S sorry S Y Qureshi, उनकी किताब जो थी the population myth, Islam family planning and politics in India, उनमें मुसलमानों के आबादी के वृद्धि के मिथक को तोड़ने का प्रयास किया और किताब में यह बताया कि किस प्रकार से भारत में जनसंख्या विस्फोट का असली वजह सामाजिक और आर्थिक विकास है, आर्थिक कारण है, जैसे शिक्षा की कमी, गरीबी, क्षेत्र विशेष डॉक्टर अस्पताल आदि जरूरी स्वास्थ्य सेवाओं की कमी, कमी का कारण जनसंख्या विस्फोट हुआ है भारत में।
साथ ही कुरैशी ने यह भी बात की है, जो पूर्व चुनाव आयुक्त रहे हैं, किसी किसी भी धर्म में प्रजनन दर के बढ़ने का ये ही प्रमुख कारण है। किसी भी धर्म में ना प्रजनन दर बढ़ रहा है, इसके पीछे सामाजिक आर्थिक कारण है, वहाँ की व्यवस्थाएं इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो देखिए इसी के साथ ये चूंकि मुसलमानों की इन मापदंडों सबसे ऊपर स्तर पर है, इसलिए उन आबादी को बढ़ाने का आरोप बहुत बहुधा सच मान लिया जाता है। इसलिए मुस्लिम परिवार भी ज़्यादा तेजी से परिवार नियोजन अपना रहे हैं, बातें की गई है। आंकड़े देकर उन्होंने अपनी किताब में बताया कि भारत में वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में हिंदुओं की आबादी चौरासी प्रतिशत थी और जबकि वर्ष 2011 में घटकर 79.8 प्रतिशत हो गई। इसी अवधि में मुसलमानों की संख्या 9.8 प्रतिशत से बढ़कर 14.2 प्रतिशत हो गया और जनसंख्या के हिसाब से उन्नीस सौ इक्यानवे मुसलमानों की तुलना में 30 करोड़ हिंदू भारत में ज़्यादा थे, जो अब बढ़कर 80 करोड़ हो गए। तो यहाँ पर देखिए बात यहाँ की जा रही है क्या, संख्या बल की, कि पहले 30 करोड़ थे, ज़्यादा थे, अब 80 करोड़ हो गए। प्रतिशत भले घट गया है पर मुसलमानों का प्रतिशत बढ़ा है, पर जनसंख्या कम हुआ है, हिंदुओं का जो संख्या है वो बढ़ा है। तो यहाँ पर डायलेमा ये बताता है ना कि कि धर्म से ज़्यादा है ना वहाँ की व्यवस्थाएं काम करती है जनसंख्या बढ़ाने के लिए। और ये कहीं ना कहीं एक, एक, एक सच भी है कि देखिए कुछ कॉन्सेप्ट धार्मिक हो सकता है ना, पर सबसे ज़्यादा व्यवस्थाएं जिम्मेवार होती हैं। मान लीजिए धार्मिक आधार पर कोई व्यक्ति विशेष अगर प्रजनन दर को कंट्रोल करना चाहता है तो उसके लिए आपको उसी आधार पर चीज़ों को कवर करना होगा ना। अगर उनको समझाना होगा, अगर मान लीजिए मुस्लिम परिवार में ऐसा है कि वो परिवार नियोजन को नहीं अपना रहे हैं, नहीं अपनाते हैं, उनके धार्मिक भावनाओं के खिलाफ है, तो उसको जस्टिफाई करने की जरूरत है ना, उनकी जो संस्था उनको समझाने की जरूरत है क्या यह सही है गलत, इसके वैश्विक एस्पेक्ट क्या, भारतीय एस्पेक्ट क्या है, संसाधनों पर किस प्रकार से दुरुपयोग होगा, तो ये सब चीज़ समझाने की जरूरत है। ऐसे ही हिंदुओं में भी देखने को मिलेगा, बहुत जगह ऐसे है जो पितृसत्तात्मक कॉन्सेप्ट को लेकर चलते हैं, वंश को पुत्र के आधार पर ही मानते हैं। तो क्या वंश की परंपरा पुत्र के ही आधार पर ही अब जस्टिफाई की जाएगी, यह भी एक कॉन्सेप्ट है हिंदुओं में। तो इसके आधार पर ही जो बच्चों की संख्या लगातार बढ़ जाती है। तो मैं बहुत से ऐसे लोगों को जानता जिनकी दो बेटियां हैं, एक तीसरे बे, बेटे के लिए दबाव डाला जाता है। या या तो ये भी कह सकते हैं कि जिनके पास पहली बेटी हो जाती है तो दूसरा क्या होता है, दूसरे बच्चे के लिए पुत्र का ही अभी अभी अभिलाषा किया जाता है। कभी भी पुत्र का, पुत्री की अभिलाषा बच्चे के तौर पर नहीं की जाती है, ध्यान रखिएगा ये चीज़। तो ये कहीं ना कहीं यहाँ ये कॉन्सेप्ट डेवलप है। तो दोनों डायलेमा को समझाने की जरूरत है ना, उसमें कहीं ना कहीं राज्य की संस्थाएं, एजेंसियों के कार्य और गतिविधि ही इंपॉर्टेंट हो जाए। शिक्षा व्यवस्था में कमी हो जाती है, मातृ शिक्षा के जो मातृ शिक्षा को दिया जाना चाहिए वो उसमें कमी हो जाती है, ये सब चीज़ें उभर कर सामने आती है। इस पर हम लोग फिर चर्चा करेंगे। इसका एक आस्पेक्ट कहीं ना कहीं छूट गया, रोजगार में जनसंख्या किस रूप से योगदान देती है या उसके क्या हानि है, तो इस, इसका एक दो पार्ट छूट गया, उसको हम लोग चर्चा विशेष करेंगे। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या है देखिए कितना मिनट हो, एक, एक घंटा आठ मिनट हो गया है, अब समाप्ति है वीडियो। देखिए एक याद रखिएगा, एक PT फैक्ट के रूप में संध्या देवनाथन जो होंगी, मेटा जो फेस, फेसबुक से मेटा बना है, मेटा इंडिया के हेड होगी। तो भारतीय का एक, एक भारतीय डायस्पोरा का एक और योगदान आप लोगों को मिल जाएगा। और आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में फेसबुक मेटा में कब कन्वर्ट हुआ, इस प्रकार के PT फैक्ट भी प्रश्न पूछे गए हैं। अब मेटा कॉन्सेप्ट क्या है, ये दो क्वेश्चन आप लोग कमेंट सेक्शन में आप लोग सभी लोग शेयर करेंगे और जिनका आंसर होता है सही मैं राइट क्लिक कर देता हूँ, बाकी लोग अपना आंसर सुधार लेंगे उनको देखकर। टेलीग्राम जो भी आप लोगों को कवर किया जा रहा है यूट्यूब पर, आप लोगों को कमेंट सेक्शन में, टेलीग्राम चैनल पर, उसका भरपूर उपयोग कीजिए, ठीक ना। तो आज का ये भी प्रश्न है, मेटा कब कन्वर्ट हुआ है, फेसबुक मेटा में कब कन्वर्ट हुआ, एक PT क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन यह है मेटा होता क्या है, मेटा क्या है, मेटा का कॉन्सेप्ट क्या है, यह बताइएगा। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट यहाँ पर पर्यावरण के लिए संयुक्त राष्ट्र का मसौदा पेश किया गया। देखिए बातें वही हैं जो डायलेमा बात की गई थी पहले, वही लगातार बात की गई। विकसित देश, विकसित देश विकासशील देशों पर दोषारोपण कर रहे हैं और विकासशील देश विकसित देशों को प्रतिबद्ध होने की बात कर रहे हैं। और कोई भी वैश्विक रूप से, वैश्विक रूप से पृथ्वी को बचाने की बात धरातलीय स्तर पर नहीं कर रहे, केवल किताबी ज्ञान को लेकर बैठे हुए सारे विश्व। ये आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा, लगातार चलेगा। मैं आपको क्या बोला था, आपको बहुत बार मैं आप लोगों को लगातार बोलता हूँ ना, जब तक धरातल के स्तर पर कोई ठोस कदम नहीं उठाया जाए ना, किस, केवल इसी प्रकार की चर्चाएं हो जाएंगी। तो देखिए किस प्रकार से वैश्विक नीतियां परिवर्तन ले रही है, किस प्रकार से आगे इस पर नियम होगा, सभी हम लोग को नजर रखना उस पर है। एग्जाम में किस रूप से प्रश्न पूछता है उसे हम लोग समझने की जरूरत है। तो देखिए किस रूप से आता है। चलिए आगे कल हम लोग फिर मिलते हैं। उससे पहले 12 बजे आप लोग को लिंक शेयर कर दिया गया है, आप लोग 1 बजे ज्वाइन हो जाइएगा उस लिंक से 1 पीएम में। गूगल मीट का लिंक है, गूगल मीट आप लोग जिनके पास नहीं होगा गूगल मीट डाउनलोड कर लीजिएगा। उससे आप लोग डायरेक्ट उस लिंक को क्लिक कीजिएगा तो उस वहां पर जुड़ जाइएगा। ब्लू कलर का जो लिंक होता है ना उसको क्लिक करना है तो हमसे जुड़ जाइएगा उस स्टूडेंट मीट में, और सभी लोग आइए ताकि आप लोग को बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलेगी आज। चलिए धन्यवाद, जय हिंद, फिर कल मिलते हैं।